Hello everyone, welcome to ixamBee. So दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं ग्रेजुएशन के बाद BSc Agriculture के बाद आपको क्या करना चाहिए। इससे पहले हमने डिस्कस किया था कि कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटी, मतलब जॉब कौन-कौन सी आपके लिए है बीएससी के बाद, MSc के बाद, पीएचडी के बाद या फिर एमबीए के बाद। बट आज हम ये डिस्कस नहीं करने वाले हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि BSc Agriculture आपका हो चुका है या बीएससी हॉर्टी हो चुका है, बीएससी फॉरेस्ट्री हो चुका है, अब इसके बाद आपको क्या डायरेक्ट जॉब करनी है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन MSc भी हो सकता है, एमबीए भी हो सकता है, ये करना है। जॉब तो आप फाइनली तब भी करेंगे, बट पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन से पहले क्या आपको करना है, ये आज हम डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे एक छोटी सी चीज समझिए सबसे पहले कि बहुत ज्यादा निराशा में नहीं रहना है कभी भी। आपने अगर एक साल एएफओ की प्रिपरेशन की है और रिजल्ट नहीं आया आपके अकॉर्डिंग, तो बहुत ज्यादा डिमोटिवेट नहीं होना है और बहुत ज्यादा एक ही ऑप्शन के पीछे नहीं लगना है। हमेशा ये चीज सोचिए कि अगर आप कोई भी एक एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एक बार उसके लिए पूरी तरह से मेहनत करके अटेम्प्ट दीजिए, नहीं हुआ दोबारा 100% नहीं बल्कि 200% मेहनत करके उसके लिए अटेम्प्ट दीजिए, और अगर नहीं हुआ तो ना छोड़ दीजिए उसको, दूसरी चीज के लिए आगे जाइए, क्योंकि एक ही चीज पे लगे रहना मतलब 4 या 5 साल एएफओ के पीछे लगे रहने का मैं नहीं कहूंगा कि कोई बहुत बड़ा फायदा आपको होने वाला है। इससे बेटर है कि आप साथ में पोस्ट ग्रेजुएशन कर लें, आपको और भी अपॉर्चुनिटीज दिखेंगे। जस्ट एक एज्यूम कीजिए अगर IBPS AFO ऑप्शन ही ना हो तो फिर क्या होगा, वो भी आपको सोच के चलना है। तो यहां पे हम आज ये डिस्कस करने वाले हैं कि BSc Ag के बाद क्या जॉब या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन। BSc Ag आपने किस कॉलेज से किया है, इसका एक बहुत बड़ा रोल होता है। इसका इंपैक्ट क्या होता है कि ग्रेजुएशन के बाद हम चूज करते हैं कि हमें करना क्या है और हम कैसे करेंगे, है ना। तो अगर आपका BSc Agriculture बहुत अच्छे कॉलेज से है तो एक आपको अंदर कॉन्फिडेंस भी होता है, एक एल्यूमिनाई का नेटवर्क भी होता है, तो उसका, उससे भी एक कॉन्फिडेंस मिलता है कि हाँ हमें प्लेसमेंट मिलेगा या फिर हमें जॉब मिलेगी या फिर एक टाइप की सिक्योरिटी आपके पास है। अब मान लीजिए आपका ग्रेजुएशन बहुत अच्छे कॉलेज से नहीं है। अच्छे कॉलेज कहने का मतलब क्या है, जैसे आप सभी को पता है Agriculture में आईआरआई है, जीबी पंत यूनिवर्सिटी है, टीएनएयू है, <clears throat> बेंगलोर है या फिर पीएयू है, जितनी भी अच्छी यूनिवर्सिटीज हैं। उसके अलावा अगर आपने प्राइवेट कॉलेजेस में किया, आपको पता है कि प्राइवेट कॉलेजेस में एक्सपोजर बहुत अच्छा नहीं होता है, कुछ प्राइवेट कॉलेजेस में अच्छा होता है बट बहुत सारे प्राइवेट कॉलेजेस में तो नहीं होता है। आपको पता है वहां पे बहुत कम लैंड तो ऑलरेडी होती है, तो उसमें आप Agriculture क्या सीखेंगे। सो, इस वजह से आपको ये जरूर चूज करना है कि अगर आपका ग्रेजुएशन किसी भी कॉलेज से हो चुका है तो कोई बात नहीं, उसको तो आप चेंज नहीं कर पाएंगे, बट आप अपने पोस्ट ग्रेजुएशन को जरूर चेंज कर सकते हैं। केवल गवर्नमेंट जॉब के लिए कॉलेज मायने नहीं रखता है, केवल डिग्री मायने रखती है, बट उसके अलावा हर चीज के लिए आपका कॉलेज भी उतना ही मायने रखता है जितनी आपकी डिग्री। इसलिए ये मत सोचिएगा कि BSc एजी कहीं से भी होगा बराबर वैल्यू होगी, नहीं, ऐसा नहीं होता है। सिमिलरली आप सभी को पता है एमबीए होगा, एमबीए तो कहीं से भी हो सकता है, बट आईआईएम से होगा, आईएसबी से होगा, उसका डेफिनेटली डिफरेंट इंपैक्ट होगा, तो उस चीज को समझिए। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि बीएससी के बाद आपको करना क्या है। तीन ऑप्शन आज हम डिस्कस करने वाले हैं, एमएससी करनी है, एमबीए करना है या फिर डायरेक्ट जॉब करनी है। तीनों चीज को हम डिस्कस करेंगे। एमएससी आप केवल तभी कीजिए जब आपको बहुत ज्यादा सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है और आप चाहते हैं कि आपका जो future है वो रिसर्च की तरफ बने। अदरवाइज एमएससी करने के बाद बहुत ज्यादा जॉब्स नहीं होती। अगर आपको जॉब करनी है तो एमबीए एक सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी है, या फिर हम कह सकते हैं कि अच्छी डिग्री है, और उसको अच्छे कॉलेज से कीजिए, अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, कैट है, मैट है, इनकी प्रिपरेशन कीजिए और बहुत अच्छे से क्रैक कीजिए, अच्छे कॉलेजेस से कीजिए। आईआईएम अहमदाबाद में भी एग्री बिजनेस मैनेजमेंट होता है, और जरूरी नहीं कि एग्री बिजनेस मैनेजमेंट ही आप देखें, डेफिनेटली आप एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से हैं तो जरूर एबीएम की तरफ आपको होना चाहिए, बट उसके अलावा अगर आप जनरल <clears throat> एमबीए भी करते हैं तो भी बहुत अच्छा है, आप जरूर टारगेट कीजिए एमबीए के लिए। तो जॉब अगर है तो एमबीए, हालाँकि एमएससी के बाद भी हमें जॉब करनी है, बट जॉब का नेचर किस टाइप का होने वाला है, अगर रिसर्च टाइप का नेचर है तो एमएससी ही करनी है, ये सोच लीजिए। सब्जेक्ट स्पेसिफिक, क्योंकि अगर आप देखेंगे एमबीए जो है प्रोफेशनल डिग्री है, डायरेक्ट जॉब ओरिएंटेड है, एमएससी नॉलेज ओरिएंटेड डिग्री है, जॉब लगेगी बट जहाँ पे उसकी नॉलेज की रिक्वायरमेंट होगी। एमबीए आपको पता है ओवरऑल मैनेजमेंट होगा, सभी जगह एमबीए की जरूरत होती है, चाहे एग्रीकल्चर है चाहे नॉन एग्रीकल्चर है। यहाँ पे आपको डाइवर्सिटी मिलेगी, बट यहाँ पे डाइवर्सिटी नहीं मिलेगी। आपने जैसे एमएससी अगर जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग में कर लिया है तो अब आपको जेनेटिक्स या फिर जो भी सीड प्रोडक्शन से रिलेटेड रिसर्च है या वहां वहीं पे आपको जॉब मिलेगी, पैथोलॉजी के वहां पे आपको नहीं मिलेगी। वहीं पे आप एबीएम है, किसी भी सीड इंडस्ट्री है, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है, आपको वहां पे जाके मैनेज करना होगा। तो हम कह सकते हैं कि अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे ज्यादा होती हैं। एमबीए कॉलेज का जरूर ध्यान रखिए, कॉलेज अच्छा होना चाहिए, एमएससी में भी कॉलेज अच्छा होना चाहिए, बीएससी में जो हुआ उसको छोड़ दीजिए अभी, क्योंकि इस टाइम पे आप सीयूईटी का एग्जाम भी देंगे, स्टेट एंट्रेंस एग्जामिनेशन देंगे पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, इसके साथ साथ आईसीआर का देंगे, तो जरूर टारगेट कीजिए कि अच्छे कॉलेज से हो। ओके, then उसके बाद जॉब। अब जॉब एक ऐसी चीज है, जॉब तो अल्टीमेटली आपको करनी है, BSc एजी के बाद भी कर सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तब उन ऊपर की बातों का बहुत ज्यादा मतलब है नहीं, क्योंकि आप अगर IBPS AFO बन गए तो जो प्रमोशन है आपका प्रोसेस के अकॉर्डिंग होना है, इंक्रीमेंट आपका प्रोसेस के अकॉर्डिंग होना है, उसमें ऐसा कोई डिफरेंस नहीं आएगा, मतलब आप और आपके जो कलीग्स होंगे सबका लगभग सेम चेंजेस होंगे। बट प्राइवेट जॉब में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे different opportunity, different pay perks, allowances या फिर डिफरेंट टाइप के इंक्रीमेंट होते हैं, तो वो सारी चीजें आपकी कैपेसिटी पे डिपेंड करता है। इसलिए गवर्नमेंट जॉब है तो फिर उस पर बहुत ज्यादा डिस्कशन, वो मैंने आपको पहले ही बताया, कॉलेज किसी से भी करें, डिग्री आपके पास होनी चाहिए।
अब दूसरा क्या है, आपने जॉब की, प्राइवेट जॉब की, उसके बाद आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया एमबीए, उसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है और वो पॉजिटिव इंपैक्ट होता है। उसके बाद आप जॉब करेंगे, then फिर आपको डेफिनेटली आप देखेंगे कि ग्रोथ आपको दिखेगी, क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस था, प्लस आपके पास अब एमबीए जो मैनेजमेंट है उसकी नॉलेज है, उसके बाद आप इसको आगे फर्दर अप्लाई कर सकते हैं। तो एमएससी फाइनली एक बार इसको समराइज कर लेते हैं। एमएससी तभी करें जब रिसर्च में इंटरेस्ट है, या फिर आपको पता होना चाहिए कि आप जिस सब्जेक्ट में कर रहे हैं बस फिर उसी सब्जेक्ट के आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। ये है तभी कीजिए, अदरवाइज एमबीए कीजिए। एमबीए करने के बाद आपके पास अपॉर्चुनिटीज बहुत रहेंगी, बट ये ध्यान रहे कि कॉलेज जरूर अच्छा होना चाहिए, डिग्री अच्छी होनी चाहिए और उतनी ही मेहनत से आपने एमबीए किया होना चाहिए, आपका नेटवर्क डेफिनेटली अच्छा बनेगा। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि जहां पे आप एएफओ के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर बाकी सारे एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो इसको पूरा टाइम दीजिए, क्योंकि एमबीए आपको पता है कि कैट को क्रैक करना, अच्छा परसेंटाइल लाना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और हम, हम मैंने ये कई बार देखा कि एएफओ स्टूडेंट्स बहुत जल्दी निराश हो जाते हैं कि सर नहीं हुआ, इंटरव्यू में पॉइंट वन मार्क्स से रुक गया। आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि एक इंजीनियरिंग ग्रेजुएट जिसने इंजीनियरिंग की है, 99.6, 99.7, 99.8 परसेंटाइल आने के बाद भी जो अच्छे आईआईएम्स है उसमें सीट नहीं मिलती या फिर उसमें सिलेक्शन नहीं होता है, तो वहां इतना डिमोटिवेशन नहीं होता है, क्योंकि वहां पे पता है कि बहुत सारी चीज आपकी कैपेबिलिटी पे डिपेंड करता है। तो इसलिए आपको निराश तो किसी भी कंडीशन में नहीं होना है, बट ये सारी चीजें एक्सप्लोर करनी है। तो जब भी आप कोई भी स्टूडेंट्स मुझसे कनेक्ट करे, जब आप जब भी आप मुझसे बोलते हैं कि सर दो साल तीन साल हो गए, तो जरूर सोचिए, क्योंकि मैं तो आपको यही बोलता हूँ, ये भी आप जरूर सोच के ही <clears throat> बोलेगा। तो इंटरेस्ट एंड स्कोप देखना, job preferences, selection of job, ये आपको करना है। बीएससी के बाद क्या जॉब लगने वाली है हमने डिस्कस किया, आप सभी को बहुत अच्छे से पता है कि NABARD है जो अच्छी पे करती है, IBPS, AFO, FCI, CWC जितने भी पीएसयूज हैं उनकी जॉब है, स्टेट गवर्नमेंट लेवल पे जॉब आती है, हालांकि उनका बहुत ज्यादा भरोसा नहीं होता, आप सभी को पता है कब आएंगे कब नहीं आएंगी, कब एग्जाम होगा कब कैंसिल हो जाएंगी, तो ये बहुत ज्यादा टारगेट इसको कर नहीं सकते। यूपीएससी, डीआरडीओ, डीएमआरसी है। एमएससी सब्जेक्ट ओरिएंटेड अब आप हो चुके हैं, एंटोमोलॉजी के अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया है तो एंटोमोलॉजी के हो चुके हैं, जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग की जॉब के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये देख लीजिएगा, स्पेशलाइजेशन हो जाता है और बहुत स्पेसिफिक चीजें हो जाती है, और एमएससी है मतलब नॉलेज ओरिएंटेड है, तो ये आपको ध्यान रखना है। एमबीए है तो एमबीए के बाद एक बहुत बड़ा मतलब प्राइवेट सेक्टर पूरा ओपन होता है, प्राइवेट सेक्टर एमएससी के बाद भी ओपन है बट स्पेशलाइज्ड। यहाँ पे ये हर किसी के लिए, sales officer, private bank, MNC, manager, NABARD, हर जगह, मतलब इवन गवर्नमेंट बैंक्स में मैं आपके को बताऊं, आज के टाइम पे आप देखिए जितने भी बैंक्स हैं हर जगह स्पेशलिस्ट पोस्ट आ रही है। पहले से होता था कि असिस्टेंट मैनेजर ही क्रेडिट ऑफिसर होता था, बट अभी बैंक्स ने, अभी आप लेटेस्ट रिक्रूटमेंट देखेंगे, क्रेडिट ऑफिसर की डिफरेंट वैकेंसीज निकाली है स्केल वन में। वहां पे जो एलिजिबिलिटी है उसमें एमबीए होना चाहिए या फिर सीए सीएस होना चाहिए। तो ये चीज आप ध्यान रखिए कि एमबीए करने से आपको गवर्नमेंट जॉब में भी बेनिफिट मिलता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्राइवेट ही मिलेगा, ये चीज ध्यान रखिएगा। इवन NABARD में भी आप देखेंगे स्पेसिफिक होता है, अगर आपने मार्केटिंग, मार्केटिंग में आप तभी जा सकते हैं जब आपने एमबीए किया हुआ है। तो एमबीए करने से डेफिनेटली आपको अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। ओके, किसी भी चीज के लिए आप सक्सेस स्टोरीज देख सकते हैं। डायरेक्ट जॉब्स आफ्टर ग्रेजुएशन हमने डिस्कस किया ही है। स्टार्टअप तो कभी भी आपके पास ऑप्शन है, ग्रेजुएशन करे बिना भी, ग्रेजुएशन करके भी, पोस्ट ग्रेजुएशन से पहले भी, बाद भी, कभी भी आप कर सकते हैं। अल्टीमेटली चीजों को मैनेज करना आपको आना चाहिए। So this is all for today. अपना कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा कि आपका क्या रुझान है, आप किसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। बट देखिए, कोचिंग के लिए मैं हमेशा ये कहूंगा कि कोचिंग सिलेक्शन के पीछे भागने से ज्यादा अच्छा है कि आप ये देखिए कि आपको future में करना क्या है। आप अभी अपनी लाइफ के बहुत ज्यादा प्रोडक्टिव ईयर में है, कोचिंग वगैरह के चक्कर में या फिर बहुत ज्यादा किसी एक एग्जामिनेशन के चक्कर में आप अपनी लाइफ के जो प्रोडक्टिव ईयर्स हैं उसमें दो या तीन से साल से ज्यादा ना दें। ऑलरेडी दे चुके हैं तो अब भी सोचें कि आप और क्या कर सकते हैं। यूटिलाइज कीजिए टाइम को, टाइम वापस नहीं आता, आप सभी को पता ही है। So this is all for today. Comment में जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you everyone for watching this video and have a very great day ahead.